Welcome back everyone, this is Yash और आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि कैसे आप अपने प्रोग्राम में यूज़र से इनपुट लेंगे और एक वेरिएबल में स्टोर करवाएंगे और उस वेरिएबल को प्रिंट करवाएंगे और सर्टेन ऑपरेशंस परफॉर्म करेंगे। तो इस वीडियो को अच्छे से देखिएगा, आप एंड तक देखिएगा। मैं वीडियो को शुरू करता हूँ। सबसे पहले मैं इक्लिप्स को ओपन करूँगा अपने, और यहाँ पे मैं एक न्यू क्लास क्रिएट करूँगा। क्लास का नेम मैं user input रखने वाला हूँ और यहाँ पे पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन के tick public static void main को टिक करूँगा एंड फिनिश पे क्लिक करूँगा। आप देख सकते हैं बेसिक से स्ट्रक्चर जनरेट हो चुका है प्रोग्राम प्रोग्राम का। अब मैं यहाँ पे scanner class को इंपोर्ट करवाने वाला हूँ। तो इंपोर्ट करवाने के लिए आपको लिखना है import space java dot util dot scanner and terminate करना है। ये लाइन मैं आपको एक बार एक्सप्लेन कर देता हूँ। अगर आप कोई एक्सटर्नल कोड अपने प्रोग्राम में इंपोर्ट करवाना चाहते हैं, आपको यूज़ करना चाहते हैं, तो आप इंपोर्ट कीवर्ड का यूज़ करेंगे और उस एक्सटर्नल कोड को इंपोर्ट करवा सकते हैं आप अपने प्रोग्राम में और उसको ईज़िली यूज़ कर पाएंगे। वही हम इस लाइन में कर रहे हैं, हम इंपोर्ट करवा रहे हैं scanner class को। जो scanner class है वो जावा में पहले से डिफाइंड है और उसका कोड जो है वो जावा में लिख रखा है पहले से। हम इसको यूज़ करने वाले हैं यूज़र से इनपुट लेने के लिए, इसलिए हम इसको इंपोर्ट करवा रहे हैं। क्लास क्या होता है ये आप ये मैं बाद में डिस्कस करूँगा आगे आने वाले वीडियोस में, जब हम क्लासेस और ऑब्जेक्ट्स के बारे में पढ़ रहे होंगे। अभी आप सिर्फ इतना समझ लीजिए कि हम स्कैनर नाम की क्लास का यूज़ करने वाले हैं यूज़र से इनपुट लेने के लिए। अब मैं इसका एक ऑब्जेक्ट बनाने वाला हूँ, scanner S C new scanner system dot in के हेल्प से। इस लाइन को मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। यहाँ पे scanner class का मैं एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रहा हूँ न्यू स्कैनर की हेल्प से, और उस ऑब्जेक्ट का मैं जो एड्रेस है वो एस सी नाम के रेफरेंस वेरिएबल में स्टोर करवा रहा हूँ। और ये जो सिस्टम डॉट इन दिख रहा है ये मैं कीबोर्ड से इनपुट लेने के लिए यहाँ पे सिस्टम डॉट इन पास कर रहा हूँ। और अगर आपने को नहीं पता है कि ऑब्जेक्ट्स क्या होते हैं तो आपको वो भी पता चल जाएगा जब हम क्लासेस के बारे में बात कर रहे होंगे। अब मैं एक वेरिएबल बनाने वाला हूँ इंटीजर टाइप का इंट की हेल्प से, जिसका नेम मैं ए रखूँगा और इसमें मैं S C dot next इंट के हेल्प से एक इंटीजर स्टोर करवा दूंगा। जो भी यूज़र अब एक कोई भी वैल्यू देने वाला है इंटीजर टाइप की, वो ए में स्टोर हो जाएगी। नेक्स्ट एक मेथड है जो Scanner class में पहले से डिफाइंड है, जिसका यूज़ हम इंटीजर इनपुट यूज़र से इंटीजर टाइप के इनपुट के लिए करते हैं यूज़। अब हम इसको प्रिंट करवाएंगे। वेरिएबल ए को हम लोग प्रिंट करवाने वाले हैं system dot out print L N की हेल्प से, और इसको कंपाइल एंड रन करवाने वाले हैं कोड को। तो अब मैं कोई भी एक इंटीजर वैल्यू दे देता हूँ, 856 दे दी मैंने। ये देखिए ग्रीन लाइन पे मैंने user input दिया, S C dot next int की हेल्प से ये वेरिएबल ए में स्टोर हो गया, और उसके बाद जो ब्लैक लाइन से आपको 856 दिख रहा है ये प्रिंटेड वैल्यू है, जो कि system dot out dot print L N ने ए की वैल्यू प्रिंट की हुई है। अब हम कुछ और देखते हैं ऑपरेशंस। सपोज़ आपको एक और वेरिएबल चाहिए बी नाम का, उसमें भी सेम टाइप की वैल्यू स्टोर करवानी है। बी वैल्यू स्टोर करवाऊंगा मैं, और इसके पहले मैं लिखूँगा कुछ आउटपुट करवा देता हूँ। System dot out dot print L N की हेल्प से मैं लिखूँगा एंटर नंबर। फर्स्ट कर फर्स्ट कर देता हूँ उसको मैं एंटर नंबर, एंड यहाँ पे लिखूँगा मैं same dot print L N, और इसमें मैं लिखने वाला हूँ एंटर सेकेंड नंबर नंबर, और इसको भी मैं यूज बी में स्टोर करवा दूंगा। और इन दोनों नंबर्स को का मैं एडिशन जो है वो प्रिंट करवाने वाला हूँ। एडिशन करने के लिए मैं इंट सी वेरिएबल का यूज़ करने वाला हूँ और ए प्लस बी कर दूंगा मैं। अब होगा क्या, पहले जो प्रिंट होगा एंटर द फर्स्ट नंबर, उसके बाद यूज़र से एक इंटीजर वैल्यू को रिसीव करके ये ए में स्टोर करवा देगा। फिर प्रिंट होगा एंटर द सेकंड नंबर, आप सेकंड वैल्यू को इनपुट करेंगे और ये बी में स्टोर हो जाएगा, और ए और बी का वैल्यू जो है वो ऐड होगा और सी नाम के वेरिएबल में स्टोर हो जाएगा, और हम सी को यहाँ पे प्रिंट करवा देंगे। तो आप देख सकते हैं हमने एडिशन का प्रोग्राम बनाया हुआ है, दो नंबर्स के एडिशन का। तो अब इसको चेक करने के लिए कंपाइल एंड रन करवाता हूँ मैं। तो मैं फर्स्ट नंबर देने वाला हूँ, सपोज़ मैंने दे दिया 50 एंड सेकेंड नंबर मैं दूंगा सिक्सटी। ये देख सकते हैं आप, वन वन ज़ीरो हमारा आउटपुट आ चुका है। स्क्रीन पे वन वन ज़ीरो प्रिंट हो रहा है, मतलब एडिशन ऑफ नंबर्स का प्रोग्राम जो है वो सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है। अब हम कुछ और एग्जांपल्स देखते हैं यूज़र से इनपुट लेने के। सपोज़ आपको, ये मैं पहले इरेज कर देता हूँ। अब हम देखेंगे कि अगर आपको स्ट्रिंग टाइप का इनपुट लेना हो यूज़र से तो वो किस मेथड की हेल्प से आप लेने वाले हैं। तो मैं उसके लिए एक स्ट्रिंग वेरिएबल बना लेता हूँ, स्ट्रिंग एस, एंड इसमें मैं कोई स्ट्रिंग इनपुट कराने वाला हूँ। सो नेक्स्ट की हेल्प से आप स्ट्रिंग ले सकते हैं यूज़र से कोई भी, और इस स्ट्रिंग को मैं प्रिंट करवाऊँगा। सो इंटीजर टाइप का इनपुट लेने के लिए हम नेक्स्ट, नेक्स्ट एंड का यूज़ करेंगे, और स्ट्रिंग टाइप का इनपुट लेने के लिए आप नेक्स्ट यूज़ कर सकते हैं और नेक्स्ट लाइन भी यूज़ कर सकते हैं। अभी हम दोनों में डिफरेंस देखने वाले हैं। पहले नेक्स्ट का यूज़ किया हूँ मैं, अ, स्ट्रिंग टाइप का इनपुट लेने के लिए, तो एक बार रन करा के देखते हैं इसको। तो मैंने लिखा यहाँ पे सपोज यश, ये देख सकते हैं आप, यश जो ग्रीन लाइन से ये इनपुट लिया, इसने एस में स्टोर करवाया और यश जो ब्लैक कलर से दिख रहा है वो ये प्रिंट करवा दिया। अब हम एक बार और इसको रन करेंगे प्रोग्राम को, और इस बार स्पेसेस के साथ हम देंगे माय नेम इज यश। अब मैं ये पूरी लाइन इसमें पास करने वाला हूँ और अब देखते हैं इसको रन। ये देखिए सिर्फ माई प्रिंट हुआ है इसमें, तो ये बाकी का जो नेम इज यश और ये स्पेस है, ये पूरा माई के आगे का स्पेस, फिर नेम, फिर स्पेस, फिर इज, फिर स्पेस, फिर यश, ये तो प्रिंट ही नहीं हुआ, क्योंकि ये जो है वो एस में जो वैल्यू हुई है वो माई ही सिर्फ स्टोर हुई है, माई तक ही वैल्यू स्टोर हुई है एस में, उसके आगे की जो वैल्यू है वो स्टोर ही नहीं हुई है। क्योंकि नेक्स्ट इंट क्या करता है, नेक्स्ट इंट सिर्फ स्पेस के पहले तक की वैल्यू ही स्टोर करवाता है। अगर आप जैसे ही स्पेस देंगे उसके बाद ये वैल्यू स्टोर नहीं करवाएगा। अगर आपको स्पेसेस के साथ वैल्यू स्टोर करवानी है स्ट्रिंग की तो आप नेक्स्ट लाइन का यूज़ करने वाले हैं। नेक्स्ट लाइन लिखेंगे आप इसको, एल कैपिटल रहेगा और आई में भी, नेक्स्ट इंट में भी आई कैपिटल रहेगा। इन बातों का आपको ध्यान रखना है। और अब हम कोड को रन कराएंगे और सेम इनपुट देने वाले हैं, माय नेम इज यश।
अब आप देख सकते हैं जैसा कि माई नेम इज़ यश पूरा प्रिंट हुआ है, मतलब इसने स्पेसेस को भी लिया हुआ है और आगे के पूरा वर्ड को लिया हुआ है। और नेक्स्ट क्या करता है, सिर्फ स्पेस के पहले का जितना भी इनपुट होता है वो लेता है और ये स्पेसेस को भी इंक्लूड करता है। तो आई होप आपको नेक्स्ट और नेक्स्ट लाइन में डिफरेंस समझ में आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस वीडियो को शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.